आज हम बात करेंगे Instagram एल्गोरिदम की। एल्गोरिदम क्या होता है? एल्गोरिदम एक कंप्यूटर के अंदर एक ऐसा कोड होता है जो डिक्टेट करता है कि आपके फ़ोन पे यानी आपके Instagram पे आपकी फीड में कौन कौन सी पोस्ट्स नज़र आएंगी। अगर आप हज़ार लोगों को फॉलो कर रहे हैं तो अगर हज़ार लोग एक ही टाइम पे पोस्ट करें तो आपको क्या लगता है आपको सारी हज़ारों की चीज़ें नज़र आएंगी? कुछ चीज़ें ऊपर होंगी, कुछ चीज़ें नीचे होंगी, सारी तो आपको नज़र नहीं आएंगी। और उसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है कि पीछे एक एल्गोरिदम है, एक कोड होता है जो डिक्टेट करता है कि आपको क्या नज़र आएगा। अच्छा, 2016 तक तो बड़ा आम, वो था, आम, बस एक ये क्रोनोलॉजिकल फीड थी, यानी अगर आप चार बजे बैठे हैं तो चार बजे के हिसाब से जिसने डाला है आपको लेटेस्ट लोगों की पोस्ट नज़र आएंगी। लेकिन अब ऐसे नहीं होता। अब डिफरेंट तरह के एल्गोरिदम फॉलो होता है जिसकी वजह से आपकी फीड पर बहुत सारी मुख्तलिफ चीज़ें नज़र आती हैं। अब इस एल्गोरिदम को अंडरस्टैंड करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आपको एल्गोरिदम का पता होगा तभी आपको पता चलेगा कि आपको अपना कंटेंट किस वक्त कैसा बनाना चाहिए, कब डालना चाहिए, क्योंकि आपको पता है आपने कोशिश ये करनी है कि आपका कंटेंट पीस जब कोई अपना Instagram खोले तो उनके होम पेज पे आपका पोस्ट आए। ठीक है, कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में होती हैं, कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती। अब मैं आपको बताती हूँ कि Instagram की एल्गोरिदम क्या है। काफ़ी सारे फेक न्यूज़ भी थी Instagram के एल्गोरिदम के ऊपर, तो मैं वो भी आपको बताऊंगी कि उसमें से कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ सही नहीं है। ठीक है, सबसे पहली चीज़, कमेंट्स, लाइक्स, व्यूज़ और शेयर्स रैंकिंग को अफेक्ट करते हैं। यानी कोई ऐसी पोस्ट जिस पे ज़्यादा कमेंट्स हैं, ज़्यादा लाइक्स हैं, ज़्यादा व्यूज़ हैं और ज़्यादा शेयर्स हैं, Instagram उसको और भी ज़्यादा पुश करता है, क्योंकि उससे Instagram को समझ आ जाती है कि भाई ये अच्छा कंटेंट पीस है, तो जितने भी लोग उसको फॉलो करें वो मैक्सिमम लोगों के फीड पे वो कंटेंट पीस लेकर आएगा और उन्हें दिखाएगा। ठीक है, इसलिए आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप अपना कंटेंट ऐसा बनाएं जिसको लोग ज़्यादा लाइक करें, जिस पे लोग ज़्यादा कमेंट करें। यानी आप अपने कैप्शंस में एंड में कोई सवाल डाल दें ताकि लोग उसका जवाब दें और कमेंट करें, तो मोस्ट लाइकली वो उसकी engagement बढ़ जाएगी, उसकी engagement बढ़ जाएगी तो वो लोगों की फीड्स के ऊपर ज़्यादा आएगा। हैशटैग्स इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब हैशटैग्स क्या होते हैं? हैशटैग्स जो होते हैं वो आप अपने कैप्शन में डालते हैं, हैशटैग बना के आगे आप कुछ लिख सकते हैं। ठीक है, हैशटैग्स की बहुत सारी एग्जांपल होती हैं। अगर आपने कोई फैशन रिलेटेड चीज़ डाली है तो आप कोई फैशन रिलेटेड हैशटैग डाल दें। एक बहुत कॉमन हैशटैग होता है O O T D, outfit of the day के नाम से, कि जब आप आउटफिट ऑफ द डे की पिक्चर डालें तो साथ आप हैशटैग ओ ओ टी डी डाल दें। हैशटैग्स की रियल पावर या रियल डिस्कवरी इसमें लाई करती है कि आप स्पेसिफिक हैशटैग यूज़ करें। अगर आप ऐसे हैशटैग्स यूज़ करेंगे जो सभी लोग यूज़ कर रहे हैं तो आपकी पोस्ट तो उन हैशटैग्स में लॉस्ट हो जाएगी। इसलिए आपको हैशटैग जितना स्पेसिफिक यूज़ करेंगे उतना अच्छा होगा। जैसे आप O O T D for Pakistan इस्तेमाल करें, क्योंकि उस पर रिलेटिवली कम लोग होंगे और ये ज़्यादा स्पेसिफिक है। एक और चीज़ जिससे आपकी पोस्ट फीड पे आने का चांस ज़्यादा है वो ये है कि आप अपने फॉलोअर्स से इंटरेक्ट करें। तो आप जितना किसी से कमेंट का उनका रिप्लाई करेंगे या उनसे डीएम पे बात करेंगे तो Instagram को ये समझ में आती है कि इस यूज़र और इस यूज़र के बीच में बातचीत हो रही है, यानी ये एक दूसरे को जानते हैं या एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करना पसंद करते हैं, राइट। जब वो देखा है कि आपके बीच में कमेंट्स एक्सचेंज हुए हैं, आपके बीच में कोई डीएम्स एक्सचेंज हुए हैं, वो आपको दूसरों के फीड पे लेके आएगा। इसलिए डीएम्स पे लोगों से बात क्या करें, उनके कमेंट्स का रिप्लाई क्या करें, क्योंकि जितना आप ये करेंगे उतना आप लोगों की फीड्स में नज़र आएंगे। सो क्लोजनेस ऑफ रिलेशनशिप से फ़र्क पड़ता है, ठीक है। जितनी रिलेशनशिप है, जितनी क्लोजनेस है, उतनी आप लोगों की फीड पर लोगों को आपकी पोस्ट नज़र आएगी। इसका एल्गोरिदम इस तरह चलता है। लेंथ कितनी है कैप्शन की, ये एक फेक न्यूज़ थी, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। वीडियो है या पिक्चर है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, वो इक्वल ही समझी जाती हैं, वो इक्वली ही फीड पर दिखाई जाती हैं। ये इस बात से फ़र्क पड़ता है कि आप पीक आवर्स पे डालें। अगर आप ऐसे किसी टाइम पर डालेंगे जिसमें ज़्यादातर आपके फॉलोअर्स ऑनलाइन हैं, जो कि मैंने आपको बताया आप इनसाइट से जज कर सकते हैं, तो वो जो है उससे आपकी engagement बढ़ेगी, आपकी engagement बढ़ेगी तो फिर आप फीड पर ज़्यादा लोगों के नज़र आएंगे। तो आपका क्या फोकस होना चाहिए? आपका फोकस होना चाहिए कि आप लोगों से इंटरेक्ट करें, आप लोगों से एंगेज करें, आप ऐसे टाइम पर डालें जिस पे ज़्यादातर लोग ऑनलाइन हैं। आधा घंटा पहले अगर आप कोई पोस्ट करने से पहले Instagram पे एक्टिव हो जाएं, लोगों से इंटरेक्ट करना शुरू हो जाएं, तो ज़्यादा चांस है कि लोगों को आपका पोस्ट अपनी फीड्स पर नज़र आएगा, ठीक है। एल्गोरिदम को समझें, engagement इंक्रीज़ करें और Instagram पर ज़्यादा सक्सेसफुल होने का चांस आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। So thank you so much for watching. एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैं एल्गोरिदम एक्सप्लेन करना चाहती थी। नेक्स्ट वीडियो में हम influencer marketing पे आएंगे। ये हमारा लास्ट हिस्सा है, इसके अंदर तीन चार वीडियोस मैं बनाऊंगी जिससे आपको समझ में आएगी कि इसको प्रोफेशनली इसके ऊपर काम कैसे करते हैं, ब्रांड्स के साथ कैसे काम करते हैं और influencer marketing कैसे करते हैं।